अधिरादे दोस्तों मेरा नाम है मानव और आज हम लोग बात करेंगे मूवी ब्रहमास्तर के बारे में अजीब डियालोग सोने के बावजूद भी फिल्म लोगों को बहुत पसंद आई है और जिसको नापसंद आई हो जाके आदे फुरुष देख लिए तो आज हम लोग बात करेंगे ब्रहमास्तर दू के बारे में यानि कि देव आज हम लोग प्रेडिक्ट करेंगे कि स्टोडीलाइन क्या हो सकती है और क्या नहीं मूवी मेकर्स ने कहा है मूवी रिलेज होगी 2026 दिसंबर तक जो बेली चीज हमारा करेकटर इशाय लानी कि अला बठ आल्लेबड काक्रश करेक्टर अपसिर भाहिं तक शीमिट नहीं रहे गया आला बठ रनमीर का पूल यानि कि हमारा अग्मियस्त का सपाक है तो अब उससे अपनी में समझनी होगी और इशा का करेक्टर के responsibility अब बढ़ जाती है अब हमारा next character Junoon, यानि कि मोनी रोय ये भी हो सकता है फिल्म में ये बताया जाए कि मोनी रोय जिसमें बार बार जुनून कहा है उसका जुनून यानि ब्रहमास्तर के बती जुनून तो ये हो सकता है कि मोनी रोय देव के against चले जाए और उस ब्रहमास्तर को पाने की कोशिश करें क्यों? क्योंकि वो जानती है ब्रहमास्तर के history value और अगर उसके बास ब्रहमास्तर मिल जाए यानि पूरी दुन्या उसके हाथ मिल जाए और उसके character को वैसे ही badass बताया गया है तो वो देव मुवी यानि ब्रहमास्तर 2 की सबसे बड़े विलन भी हो सकती है शायद ये भी हो सकता है कि देव और शिवा एक हो जाए और मोनी रोय यानि जुनून के खिलाफ लड़े उसके इसका ये भी मानना है कि अम्रिता का character शायद मरा नहीं है अम्रिता शायद चिप गए थी क्योंकि वो खुद एक पानी से related किसी अस्तर का part है तो शायद अगर वो पानी है तो वो आग में कैसे जल सकती है और उसे पता था एकना एक जिन देव की ताकत बड़ेगी और उसका लड़ने के लिए उसको वापिस आना होगा इसलिए वो कहीं छुप के बैठी है और जैसे ही देव आएगा वो देव को ब्रहमास्तर मिल जाएगा वो आएगी और देव से लड़ेगी शायद फिल्मेकर्ज ये भी कर सकते हैं ब्रहमास्तर 2 यानि की देव एक सीक्वल ना होके एक प्रीक्वल हो उस मूवी में ये ना बताया जाए कि ब्रहमास्तर का देव के पास आ जाने के बाद क्या हुआ मूवी में ये बता सकते हैं कि आखिर देव और अमृता मिले कैसे है और देव और अमरिता आखिर है कौन? और सबसे मेंग क्वेशन आखिर ये गुरुजी है कौन? गुरुजी के बारे में इस प्लम में जादा कुछ नहीं बता है तो शायद गुरुजी, देव और अमरिता के उपर ही बेज़ वे ये मूवी है मूवी के हिट हो जाने के बाद, फिल्मेकर्स अब जानते हैं कि अगर बड़े-बड़े अक्टर्स के कैमियो लिये जाएं तो शायद मूवी हिट हो जा सकती है जैसे कि हम लोगों ने देखा फर्स्ट में शारुक खान और नागर्जुन के कैरक्टर को लोगों ने बहुत पसंद किया गया तो शायद ये भी हो सकता है कि बड़े-बड़े अक्टर्स भी इस मूवी में आके अपने कैमियो उस थे इस वीडियो में बस इतना ही अब लेता है अलविदा नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए कंटेंट और नए फियोरीज के साथ